माध्य प्रदेश की पूर्व सरकार में क्रशी मंत्री रहे कस्तरावत की विधायक सचिन यादों ने आरोप लगाया है कि मुख्य मंत्री सीवराज सीर चोहान के नैतरत वाली भाजपा सरकार जन अपेक्षाओं को पूरा नहीं कर रही है यादों ने आज समवर को NVDA Guest House कस्तरावत में पत्रकारों से चर्चा में विजेपी सरकार पर हमला करते हुए कहा कि कॉंग्रेस विधायकों के निर्वाजन शेत्रों में भाजपा की सरकार ने विकासकारियों को ठप कर दिया है इन्हें पूरा कराने के लिए मैं लगातार संघर्श रथू विधायक सचिन्यादों ने पत्रकारों को बताई की क्रशी मंतरी रहते हुए मैंने कस्तरावत में 2,145,145 रुपे की लागत से एक कोशल विकास केंद्र की स्विकरती प्रदान की थी जिसका सीला न्यास और भूमी पुजन भी किया गया था रोजगारों उन्न मुखी प्रशिक्षन के लिए स्थापित किये जा रहे इस कोशल विकास केंद्र की स्थापना को ठंडे बस्ते में डाल दिया है कस्तरावत सेकिल खान की रिपोर्ट विधायकों की खरीद फरोग करके सत्ता में तो बैठ गये लेकिन जो जन भावना हैं उन जन भावना के अनुरूप ये सरकार काम नहीं कर रही है और उसी का दुष्परिणाम है कि आज हमारी कस्तराव विधान सबा की यतनी विभिन योजना हैं हमने हमारे साशनकाल में स्वक्रित कराने का काम किया था वो सारी योजनाओं को ठंडे बस्ते में डालने का काम आदेने साथ चूप किया है मैं जब प्रशी मंत्री था तो मैंने बारा महत्पून सड़के हमारे शेत्र के किसानों के लिए हमने मंजूर कराई थी और उस योजना में लगभग सारी प्रक्रिया पूर्ण हो चुकी थी निवद्याय हो गी थी, एजिंसिया फाइनल हो गी थी चुकी मूल विभाग हमारा वंडी विभाग था लेकिन जो क्रेयन वे एजिंसी थी वो पीड़वडी थी उस पीड़वडी विभाग को हमने लगभग 21 करोर उपे हमें ट्रांसफर करने का काम भी आदर ने सात्यों किया था स्रिक काम सुरू होना था लेकिन इस बीच जो सत्ता परिवर्तन हुआ और सत्ता परिवर्तन होने के आज लगबग 20 साल होने में आ रहे हैं इन 20 सालों में उन योजनाओं को जो लोगों से जड़ी वी योजना थी उन योजनाओं को थंडे दिनों जो हमारे विदान सभा का सतर आहूत हुआ था उसमें हमने एक प्रश्ण के माद्यम से जिसका वीडियो जो है आप सब लोगों ने देखा होगा उसमें हमने इन योजनाओं को पुनह सुखृति प्रदान सरकार प्रदान करें और हमारे जो किसान साती हैं उन किसान सात को राहत पहुचाने का काम करें इसके लिए हमने उस प्रश्ण के माद्यम से हमने कारवाई करने का काम आदन साती हो कहा था जहां पर मानिय पीड़बली मंत्री जी ने हमें आश्वशन दिया था उर्दान सभा में कि हम पत्र लिखकर के जो मूल भग है मंडी विभाग जो विपन्डों कर न का काम मांदली सातियों करेंगे लिकिन इस तरह की कोई भी कारवाई जो है अभी धिक्ति होई होती ही ऊति है नहीं दे देरी है मैंने पुन्ह जो है एक पत्र लिखकर के जो आश्वाशन मादमनी मंत्री जी ने हमको दिया था उस पैसके जानकारी हमने ज कि भावनात्रों कुछ से घुना थे कि उसकी मंजिरी आपके पिपाज़े करते हैं तो क्या आप नहीं सांटे क्या पुस्तों एक है बड़े अंगोलों कि उसके नेगा उसके कृट्काल हर्थिया गया मैं दो कर хотите चाहे उपले चाहे क्या वह लिए धी चाहे लेंस स्यावना सब्सक्राइब है तो जो हमारे चेत्र के कुछ सातियों ने वहाँ पर दर्ना प्रदशन भी है वहाँ पर करा था तो यह लगातार जो है हम लोग इस महत्पुन विशे को इस महत्पुन सड़क को ले करके यहां तक कि NTPC को क्योंकि NTPC जो है अगर देखा जाए तो मूल रूप से अगर कोई जिम् रहे हैं और जिसके कारण जो है आज यह स्थिती हुई है हमने पिछले दिनों एस जिम्साब से अनुरोध करके वहां पर भारी बहानों का का आवा कमन को हमने बंद करवाने का काम आदने साथ यह लेकिन उससे समस्या का हल नहीं होने वाला है समस्या का हल तब हो पाएगा जब साशन जो है इस गंबीर विशे को जो है स्विकार करेगी और इसमें तत्काल रूप से जो है कारवाई करते हुए इस महत्पुन रोड को पूर्ण करने की दिशा में उसको इसके टेंडर करवाने का काम आदने साथ यह लेकिन आज दिनांग तक कोई कारवाई होते हु हमने पिखले दिनों जब चेतर के बहुत सारे सातियों के हमारे पास फो नाने लगे हुए हमने सब जगा हमारे सातियों से जाइदा भी लिया सबसे बात भी करी और वाके में हमारे यह वर्षा के कारण जो है वर्षा के कारण बहुत सारे हमारे चेतर में हमारे किसान सातिय कि फसले खराब होने की जो है थबर लगातार आ रही है हमने जिला प्रशाशन को और माननी मुक्त मंत्री को भी हमने पत्र लिकार पेजा है कि इ diez यह रही हम общем है और हमने उन सेरै करा है कि तत्कार प्रभाव से जो है आप इसका सर्वे करवाएं और सर्वे कराकर के जो फसल नुक्सानी हुई है और फसल नुक्सानी की भरपाई करने का काम करें और उनको वुचित मौवज़ा देने का काम करें हलो फ्रेंड्स आप देख रहे हैं हमारा चैनल S24 News हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भी ना मुलें